हमारी संस्कृति, हमारी पहचान, यज्ञ, योग, आयुर्वेद सदा रहे हमारे साथ। भारत के प्राचीन ग्रंथों एवं आधुनिक विज्ञान का दिव्य संगम, यज्ञ महिमा। भारतीय संस्कृति में यज्ञ, योग एवं आयुर्वेद जैसी अमूल्य विद्याएँ हैं, जिसका मूल है वेद। इतिहास की ओर दृष्टि डालें तो भगवान राम, भगवान कृष्ण से लेकर राजा महाराजाओं, ग्रामवासियों व अरण्यवासी ऋषियों की कुटियों तक नित्य व नैमित्तिक यज्ञों का प्रचलन देखने को मिलता है।
ॐ अयन्त इद्म आत्मा जातवेदस्तेनेद्यस्ववर्धस्व चेद्वर्धय चास्मान्। प्रजया पशुभिर्ब्रह्मवर्चसेनान्नाद्येन समेधय स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम। यह हमने पंचघृत आहुतियाँ प्रदान करके इस अग्नि को और विशेष प्रदीप्त किया और उन पंच घृत आहुतियों से पंचभूतात्मक यह देह से लेकर के पंचभूतात्मक इस संपूर्ण सृष्टि में, संपूर्ण ब्रह्मांड में स्वास्थ्य और संतुलन कायम होने की हमें प्रभु से प्रार्थना की। अब हम जल सिंचन करेंगे वेदी के चारों दिशा में। अग्नि सोमात्मकम इदम जगत, ये सारा संसार अग्नि और सोम के संयोग से बनता है। ऐसे एक और अग्नि है तो एक और जल का हम सिंचन करेंगे। तो आइए मंत्रोच्चारण पूर्वक कलश को अपने पास रख लेंगे और सबसे पहले वेदी के पूर्व दिशा में हम जल सिंचन करेंगे, दक्षिण दिशा से उत्तर दिशा की ओर। ओम अदितेनुमन्यस्व। दूसरा जल सिंचन हम करेंगे पश्चिम से पूर्व की ओर। ओम अनुमतेनुमन्यस्व। तीसरा जल सेचन हम करेंगे तीसरे मंत्र के माध्यम से वेदी के उत्तर दिशा में पश्चिम से पूर्व की ओर धारा बनाते हुए। ओम सरस्वत्यनुमन्यस्व। अब हम चौथे मंत्र के माध्यम से, जहां पे हमने ईशान कोण में दीपक रखा है, पूर्व दिशा के ईशान कोण से प्रारंभ करते हुए परिक्रमा क्रम से वेदी के चारों दिशाओं में मंत्रोच्चारण के बाद हम जल सिंचन करेंगे। ओम देव सवितः प्रसुव यज्ञं प्रसुव यज्ञपतिं भगाय दिव्यो गंधर्व केतपुः केतं नः पुनातु वाचस्पतिर्वाचन्नः स्वदतु। ईशान कोण से शुरू करते हुए वेदी के चार दिशाओं में परिक्रमा क्रम से जल सिंचन करके कलश या गोमुखी को ईशान कोण के ऊपर ही जिधर हमने दीपक रखा है वहीं पर रख देते हैं। अब हम आघारावाज्य भाग आहुति अर्थात चार घी की आहुतियां प्रदान करेंगे। सबसे पहले वेदी के मध्य के अंदर जो प्रदीप्त समिधाएं हैं उसमें जो उत्तर दिशा में प्रदीप्त समिधा है उसके ऊपर पश्चिम से पूर्व की ओर धारा बनाते हुए एक आहुति देंगे पहली। दूसरी आहुति जो दक्षिण दिशा में स्थित समिधा है उसके ऊपर पश्चिम से पूर्व की ओर धारा बनाते हुए आहुति देंगे और दो आहुतियां वेदी के मध्य में देंगे। आघारा वाज्य भाग आहुति चार घी की आहुति हम प्रदान करेंगे। ओम अग्नये स्वाहा इदमग्नये इदन्न मम। ओम सोमाय स्वाहा इदं सोमाय इदन्न मम। ओम प्रजापतये स्वाहा इदं प्रजापतये इदन्न मम। ओम इंद्राय स्वाहा इदमिंद्राय इदन्न मम। आघारावाज्य भाग आहुति प्रदान करने के बाद अब हम मुख्य आहुतियाँ जो विशेष आहुतियाँ होती वो हम प्रारंभ करने जा रहे हैं। सभी लोग मेरे साथ मंत्रों का उच्चारण करेंगे, जिनको नहीं आता है तो अंतिम में स्वाहा जरूर बोलेंगे। और अब हम स्वाहा के साथ आहुतियां सामग्री की भी घी के साथ प्रदान करेंगे। दाएं हाथ की मध्यमा अनामिका और अंगुष्ठ, इन तीन उंगलियों के मध्य में इस प्रकार से सामग्री लेंगे। और जब हम स्वाहा बोलते हैं तो स्वाहा के साथ इस प्रकार प्रणाम मुद्रा में, समर्पण मुद्रा में इस प्रकार से आहुति। एक तो ऐसे होता है कि ऐसे ऐसे डाला, ऐसे नहीं, इस प्रकार से समर्पण मुद्रा में ऐसे आहुति देंगे। तो आइए भगवान सूर्य को याद करते हुए हम आज सूर्योदय भी हो गया है, चारों ओर पंछी भी कलरव कर रहे हैं और मेरे पीछे आप देख रहे हैं तालाब के अंदर कमल खिले हुए हैं। पूरा एक भोर का एक सुंदर सुरम्य वायुमंडल और उसमें वेद मंत्रों के साथ स्वाहा की यह ध्वनि और यह सुर भी यज्ञ से उठती हुई, यह एक अलग ही रमणीय मनोरम्य वायुमंडल।
परिसर बन रहा है। तो आइए सभी लोग अपने घर के अंदर ही, लोग हरिद्वार आते हैं हरि के दर्शन के लिए, आप हवन करके अपने घर को ही हरिद्वार, स्वयं हरि हमारे द्वार आए ऐसा घर का स्वयं निर्माण कर रहे हैं। ये एक बहुत बड़े सौभाग्य की बात है कि यज्ञ जैसी अनमोल विधा और विद्या को हम सब मिलके साथ में कर रहे हैं और अपने घर में कर रहे हैं। यह एक ऐसी विधा और विद्या है, घर में करके हम स्वयं भगवान को अपने द्वार बुला रहे हैं। तो आइए अब हम प्रातःकालीन मंत्रों की आहुतियां देते हुए यज्ञ को आगे बढ़ाते हैं। ओम सूर्य ज्योतिर्ज्योति सूर्य स्वाहा। ओम सूर्यो वर्चो ज्योतिर्वर्च स्वाहा। ओम ज्योति सूर्य सूर्यो ज्योति स्वाहा। ओम सजुर्देवेन सवित्रा सजुरुसेन्द्रपत्या जुषाणः सूर्यो वेतु स्वाहा। ऐसे यह प्रातःकालीन चार विशेष मंत्र, ऐसे सायंकाल को यज्ञ करते हैं तो सायंकालीन चार विशेष मंत्र होते हैं। एक ही समय हम यज्ञ करते हैं तो प्रातःकालीन सायंकालीन दोनों मंत्रों से एक साथ आहुति देते हैं। ओम अग्निर्ज्योतिर्ज्योतिरग्नि स्वाहा। ओम अग्निर्वर्चो ज्योतिर्वर्च स्वाहा। ओम स्वाहा। ओम सजुर्देवेन सवित्रा सजुरात्रेन्द्रवत्या जुषाणः अग्निर्वेतु स्वाहा। ओम भूरग्नये प्राणाय स्वाहा। इदमग्नये प्राणाय इदन्न मम। ॐ भुवर्वायवे पानाय स्वाहा। इदं वायवे पानाय इदन्न मम। ॐ स्वरादित्याय व्यानाय स्वाहा। इदमादित्याय व्यानाय इदन्न मम। ॐ भूर्भुवस्वरग्निवायवादितेभ्यः प्राणापानव्यानेभ्यः स्वाहा। इदमग्निवायवादितेभ्यः प्राणापानव्यानेभ्यः इदन्न मम। ॐ आप ज्योतिरसोऽमृतं ब्रह्म भूर्भुवस्वरों स्वाहा। ॐ या मेधां देवगणः पितरश्चोपासते तया मामद्य मेधयाग्ने मेधाविनं कुरु स्वाहा। ॐ विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव स्वाहा। ॐ अग्ने नय सुपथा राये अस्मान् विश्वानि देव वयुनानि विद्वान् युयोध्यस्मज्जुहुराणमेनो भूयिष्ठान्ते नमौक्तिं विधेम स्वाहा। अब गुरु मंत्र, गायत्री मंत्र, श्रेष्ठ मंत्र जिसको कहा गया है, उसका उच्चारण करते हुए तीन आहुतियाँ प्रदान करेंगे। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् स्वाहा। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् स्वाहा। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् स्वाहा। यह कुछ विशेष आहुति गायत्री मंत्र और मृत्युंजय मंत्र से दी। अब संपूर्ण परिवार के योग और क्षेम के लिए हम आहुति प्रदान करेंगे। ॐ स्तुता मया वरदा वेद माता प्रचोदयन्ता पावमाने द्विजानाम् आयुः प्राणं प्रजां पशुं कीर्तिं द्रविणं ब्रह्मवर्चसं मह्यं दत्त्वा व्रजत ब्रह्मलोकं स्वाहा। ॐ अब संपूर्ण राष्ट्र के योग और क्षेम के लिए हम और विशेष आहुतियां प्रदान करेंगे। ॐ आ ब्रह्मन् ब्राह्मणो ब्रह्मवर्चसे जायता महाराष्ट्रे राजन्य शूर इषव्यतिव्याधे महारथो जायता। दोग्ध्रीर्धेनुर्वो।
वोढा नड्वानासु सप्ते पुरन्धिर्योषा जिष्णुरथेष्ठाः। सभेयो युवास्य यजमानस्य वीरो जायता। निकामे निकामे नः पर्जन्यो वर्षतो फलवत्यो न औषधयः पच्यन्ता। योगक्षेमो नः कल्पतां स्वाहा। इदं राष्ट्राय इदन्न मम। ॐ राष्ट्राय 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 स्वाहा। इदं राष्ट्राय इदन्न मम। परिवार के योग क्षेम के लिए, फिर संपूर्ण राष्ट्र के योग और क्षेम के लिए हमने आहुति दी। अब हम केवल गाय के घी की आहुति देंगे, स्विष्टकृत आहुति। इसमें आपके पास कोई मिष्ठान्न है, कोई मीठा पदार्थ बना हुआ है, मिठाई बनी हुई है, तो आप उसकी भी आहुति दे सकते हैं, और नहीं है तो केवल गाय के घी की आहुति देकर के हम स्विष्टकृत आहुति, जिन देवी शक्तियों का हमने मंत्रोच्चारण पूर्वक आह्वान करते हुए आहुतियां प्रदान की, इन आहुतियों में कोई न्यूनता रह गई, कोई अधिकता हो गई, कोई दोष हो गया, कोई भूल हो गई, किसी भी प्रकार का कोई दोष है तो हे प्रभु, हे ईश्वर, हे जगदीश्वर, हे देवी शक्तियां, आप हमें क्षमा कीजिए। इस प्रकार की क्षमा याचना की भावना के साथ हाथ जोड़ते हुए अब हम स्विष्टकृत आहुति प्रदान करेंगे। केवल घी की आहुति देंगे, सामग्री की आहुति इसमें नहीं देंगे। ॐ यदस्य कर्मणोत्यरेरिचं यद्वा न्यूनमिहाकरम् अग्निस्तत्स्विष्टकृद्विद्यात् सर्वं स्विष्टं सूतं करोतु मे। अग्नये स्विष्टकृते सूतौ ते सर्वप्रायश्चित्ताहुतीनां कामानां समर्धयित्रे सर्वान्नः कामान् समर्धय स्वाहा। इदमग्नये स्विष्टकृते इदन्न मम। अब एक प्राजापत्य आहुति, वह भी केवल गाय के घी की आहुति प्रदान करेंगे। ॐ स्वाहा। इदं प्रजापतये इदन्न मम। अब हम पूर्ण आहुति की ओर आगे जा रहे हैं। अब हम सामग्री के साथ घी की भी आहुति हम प्रदान करेंगे और एक ही मंत्र का तीन बार उच्चारण करते हुए पूर्ण आहुति प्रदान करेंगे। ॐ सर्वं वै पूर्णं स्वाहा। ॐ सर्वं वै पूर्णं स्वाहा। ॐ सर्वं वै पूर्णं स्वाहा।
यह हवन यजन अग्निहोत्र हमने संपन्न किया। सभी लोग हाथ जोड़ते हुए, सीधे बैठते हुए, ओम सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। जिस यज्ञ को, जिस हवन को, जिस अग्निहोत्र को हम लोगों ने अभी संपन्न किया, इस यज्ञ को करने पर, हवन को करने पर, अग्निहोत्र को करने पर बैक्टीरिया, वायरस, फंगस, जो सूक्ष्म जीव है हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते, जो पैथोजेंस होते हैं, जिसके कारण से अनेक प्रकार के रोग, बीमारियां, दोष हो जाते हैं, वो सब दूर होते हैं। ये एक अपने आप में एक बहुत बड़ी उपलब्धि है यज्ञ के माध्यम से यह क्रिया का संपन्न होना। हम हरिद्वार आते हैं हरि के दर्शन के लिए, और जब हम अपने घर के अंदर यज्ञ करते हैं, हवन करते हैं, तो हरि स्वयं हमारे द्वार आते हैं। ऐसा पॉजिटिव, पवित्र, शुद्ध, सुगंधित हम अपने घर को बना रहे हैं, ये भी गौरव होना चाहिए। लेकिन मैं एक मुख्य बात बताना चाह रहा था, आज वर्तमान में कोरोना काल में बहुत बड़ी मात्रा में लोग प्रभावित हो रहे हैं, बहुत बड़ी मात्रा में वैसे ही डरे हुए हैं। आप हर रोज अपने घर में यज्ञ कीजिए, गुग्गुल गाय के घी की धुनी कीजिए और उसमें रहिए। स्ट्रेस, तनाव, चिड़चिड़ापन, डर, भय, फोबिया, जिससे आज भारत ही नहीं पूरा दुनिया लॉकडाउन के कारण बिजनेस धंधे ठीक से ना चल पाने के कारण बहुत बड़ी मात्रा में ये समस्या बढ़ रही है। इनसे हम सबसे पहले बच जाएंगे। यज्ञ करेंगे, स्ट्रेस तनाव, इसमें जो गाय का घी सामग्री की जो हम आहुति देते हैं उसमें ब्राह्मी, शंख पुष्पी से लेकर के श्वेत चंदन आदि होते हैं, उसमें परफराल नाम का तत्व होता है। वो जब वायुमंडल में वायुभूत होकर के हमारे श्वास के माध्यम से हमारे भीतर जाता है तो उसको कहते हैं सोमनस्यकारी परफराल को, और उससे हमारा मन शांत होता है, हमारा मस्तिष्क रिलैक्स होता है, स्ट्रेस, तनाव, चिड़चिड़ापन, ये सब चीजें दूर होती है और हमें एक स्वस्थ मानसिक आयु को देने वाला यह यज्ञ होता है। इसलिए आज कोरोना काल में जो यह भयभीत था, यह जो डर फैला हुआ है, उसके बीच में आप जरूर यज्ञ करें। दूसरा, कोरोना से बचने के लिए देखिए, आज हमने पीआरआई पतंजलि रिसर्च इंस्टीट्यूट में भी हमने रिसर्च करके, अनुसंधान करके यह सिद्ध किया कि गाय के घी को आप अंगारों के ऊपर डालिए, और उससे धुनी होगी, ये धुआँ होगा जैसे मैं आप ये आपके सामने कर रहा हूँ। यह जो धुनी होगी, यह जो धूम्र होगा, उस धूम्र को अपने पूरे घर के अंदर फैलने दीजिए। इससे सब चीजें सैनिटाइज हो जाएगी और जैसे ही सैनिटाइज होगी तो आपको कोई कोरोना का कोई भय नहीं है। आप इतना जरूर करें, अवश्य करें। गाय का घी सब जगह पे उपलब्ध है। आप गाय के घी को अंगारों के ऊपर डालिए और उसकी धुनी कीजिए, उसका धुआँ फैलने दीजिए पूरे घर में। गूगल मिल जाए तो थोड़ा सा गूगल का भी साथ में प्रयोग करें, नहीं है खाली गाय का घी से। गाय के घी से हमने परीक्षण करके पाया है कि सभी प्रकार के बैक्टीरिया बिल्कुल किल हो जाते हैं थोड़ी ही देर में। वैसे ही कोरोना वायरस या और भी ऐसे संक्रामक जो भी समस्याएँ हैं उनसे मुक्ति पाने। आप अपने घर के अंदर दालचीनी होती है, काली मिर्च होती है, लौंग होती है, नारियल होता है, काले तिल होते हैं। नारियल को, काले तिल को कूट करके उसी को अंगारों के ऊपर डाल दीजिए, उसकी धुनी कीजिए। उससे भी जो धुनी होते हैं उससे भी बैक्टीरिया आदि सब चीजें जो वायरस आदि होते हैं वो नष्ट हो जाते हैं। तो आप अपने घर के अंदर इस भयभीत स्थिति में, जिस समय में सभी लोग बहुत बुरी तरह से प्रभावित हो रहे हैं, जान भी गंवा रहे, उसके बीच में आप अपने घर में इस कालखंड के अंदर यज्ञ को कभी ना छोड़े। जो भी लकड़ी मिल गई, आम, पीपल, बरगद, गुलर, पलास, और ये आपको गाय के गोबर की मिल जाए तो सबसे उत्तम है। और अभी हमने पतंजलि सभी स्टोर के ऊपर भी भेज दिए हैं, तो बहुत कम समय में आपको ये लकड़ी भी उपलब्ध हो जाएगी। तो आप गाय के गोबर की लकड़ी है, आम है, पीपल है, बरगद है, गुलर है, पलास है, जो भी उपलब्ध हो गई उस लकड़ी को लीजिए, गाय का घी लीजिए और हवन कीजिए सामग्री के साथ, और बाद में इस प्रकार अंगारों के ऊपर इस प्रकार गाय का घी डाल करके इस ऐसी धुनी को पूरे घर में फैलने दीजिए। आपके घर के अंदर किसी भी प्रकार का कोरोना किसी का कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। और जिनको कोरोना हो भी गया है, ऐसे धुनी करिए और ऐसे थोड़ी सी गाय के घी की गाढ़ी धुनी करके उसमें उनको भस्त्रिका कराइए, कपालभाति कराइए, अनुलोम विलोम कराइए, थोड़ी थोड़ी देर, दस मिनट पाँच मिनट इतनी देर गाढ़ा धुआँ दीजिए, तो जो लंग्स के ऊपर उसका जो प्रभाव होता है वो तुरंत ही खत्म हो जाता है, दूर हो जाता है। तो इस प्रकार से, और जिनको गंध आना भी बंद हो जाता है विद इन तीन दिन, तीन दिन आप यज्ञ कीजिए, कोरोनिल खाइए और इसके बाद अंग, अंगारों के ऊपर ये गाय का घी डालिए और उसकी धुनी को गाढ़ी गाढ़ी लीजिए। तीन दिन में गंध आना शुरू हो जाता है, तीन दिन में ठीक हो जाते हैं। तीन से सात दिन में रिपोर्ट नेगेटिव आ जाती है। तो हो जाए तब भी डरने की बात नहीं है, योग कीजिए, कोरोनिल लीजिए। और वैसे भी सब लोग अभी पहले से ही यदि आपको कोरोनिल वहां उपलब्ध हो जाए तो कोरोनिल अवश्य ले।
और हो जाने के बाद तो उनको दो दो चार चार गोली दीजिए, सुबह दोपहर शाम, तुरंत ही वो रिकवर हो जाता है। और उसमें प्राणायाम कराइए, भस्त्रिका अनुलोम विलोम आदि जो भी प्राणायाम कर सकते हैं वो। और साथ में ज्वर भी है तो ज्वरनाशिक वटी आदि जो अपनी बनी हुई है तो वटी भी साथ में दे तो तुरंत बुखार आदि भी रिकवर हो जाता है। और इस भयावह स्थिति में कोरोना के काल में हम अपने घर के अंदर किस प्रकार से अपनी सुरक्षा कर सकते हैं, किस प्रकार से हम अपने स्वास्थ्य का संवर्धन कर सकते हैं। ये बीमारियां तो उस दूर होगी, कोरोना और उनसे तो होगा ही, लेकिन आप प्रतिदिन यज्ञ करेंगे तो आपको और कोई बीमारी नहीं होगी। क्यों? आपका इम्यूनिटी सिस्टम स्ट्रांग रहेगा, बैक्टीरिया, वायरस, फंगस आदि सब नष्ट हो जाएंगे, घर पूरा रहेगा साफ सुथरा क्लीन। और यज्ञ को करने पर हमारे पांच कोश, पंच प्राण, पंच उपप्राण, मूलाधार से लेकर के सहस्त्रार पर्यंत अष्टा चक्र, अष्ट, आठों चक्रों की शक्ति का जागरण होता है। और जब आप शक्ति से युक्त हैं तो आपका कोई भी बीमारी कुछ भी बाल बाका नहीं कर सकती है। और कोई बीमारी हो भी गई है तब भी आप यज्ञ कीजिए, और यज्ञ में विशेष रूप से जो रोगानुसार हवन सामग्री होती है उसका प्रयोग कीजिए। जैसे डायबिटीज की प्रॉब्लम है, मधुमुक्ता हवन सामग्री से हवन कर लिया। हार्ट की प्रॉब्लम है, हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, हृदय हवन सामग्री से हवन कर लिया। कैंसर है, कैंसर नाशी हवन सामग्री से हवन कर लिया। घुटनों में दर्द, कमर में दर्द आदि है, वातारी या वातिष्टि हवन सामग्री से हवन कर लिया। मस्तिष्क से संबंधित रोग है, मनोरोग है, एपिलेप्सी आदि है, तो मेध्य हवन सामग्री से हवन कर लिया। इस प्रकार जो रोगानुसार हवन सामग्रियां बनी है पतंजलि योगपीठ से, तो उसका प्रयोग कर ले। आप अपने घर में प्रतिदिन यज्ञ करना प्रारंभ रखिए, यज्ञ कीजिए, उसके बाद थोड़ी सी धुनी कीजिए, प्रार्थना कीजिए प्रभु से, और ये अवश्य करें। इस कोरोना काल में हम अपने स्वयं के स्वास्थ्य को भी संवर्धित कर पाएंगे, अपने परिवार के सभी के स्वास्थ्य को भी सुरक्षित रख पाएंगे, और पूरे राष्ट्र के और समाज के स्वास्थ्य को भी हम इसी माध्यम से हम बरकरार रख पाएंगे। तो आप सभी साधक योगी भाई बहनों से मैं निवेदन करता हूं कि आप यज्ञ और यज्ञ पूर्वक योगाभ्यास इस काल में कभी ना छोड़े। ये दो चीजें आप अवश्य करें। और कोरोनिल आदि कुछ आवश्यक जो औषधियां हैं उन औषधियों का निरंतर गिलोय है, कोरोनिल है, उसका सेवन करें, श्वासारी वटी आदि का सेवन करें। और उसके साथ साथ आप जो भी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए कोई क्वाथ, काढ़े आदि से लेकर के जो छोटे छोटे नुस्खे होते हैं उसको भी साथ साथ में जरूर करें। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। आप सभी योगी साधक भाई बहनों को मैं नमन करता हूँ, वंदन करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। सभी को प्रणाम। ओम।
द्योः शान्ति अन्तरिक्षं शान्ति पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवा शान्ति ब्रह्म शान्तिः सर्वगं शान्ति शान्तिरेव शान्ति सामा शान्तिरेधि। ॐ शांति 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 ओम। सभी को सादर नमस्ते, प्रणाम। ओ
यज्ञ अस्थमा से लेकर कैंसर जैसे जानलेवा रोगों से बचाने के साथ ही तनाव, अनिद्रा व अवसाद आदि मानसिक रोगों को दूर कर शांति व सौमनस्य प्रदान करता है। यज्ञ से विषैली गैसों में भारी मात्रा में कमी आती है व जानलेवा बैक्टीरिया, वायरस, फंगस आदि नष्ट होते हैं एवं रेडिएशन को भी कम करता है। यज्ञ भूमि की उर्वरा शक्ति एवं फ़सलों में एक्टिव कंपाउंड को बढ़ाता है तथा रोगों की रोकथाम भी करता है। यज्ञ कृषि से उत्पन्न अन्न, फल आदि उत्तम पोषक तत्वों से युक्त एवं स्वादिष्ट होते हैं। यज्ञ उत्तम वर्षा करने वाला तथा जलाशयों का शोधन करने वाला होता है। यज्ञ जड़ एवं चेतन दोनों में सात्विकता का संचार करता है। यज्ञ जहाँ भौतिक ऐश्वर्य एवं पुण्यों को प्रदान करता है, वहीं आध्यात्मिक जीवन में मानवीय चेतना का उत्कर्ष करके अतिमानस चेतना की ओर अग्रसर करता है।
यज्ञ भारतीय संस्कृति की मुकुटमणि है, प्रतीक है, मूल है। मानव जीवन के हर पहलू के साथ यज्ञ जुड़ा हुआ है, चाहे वह संस्कार हो, चाहे पूजा पाठ या फिर पर्व से लेकर हर शुभ अशुभ अवसरों में भी यज्ञ करने की सार्वभौमिक, वैज्ञानिक एवं पंथनिरपेक्ष पावनी परंपरा रही है। आइए हम संकल्प लें, संसार के श्रेष्ठतम कर्म यज्ञ को अपनाएँ। पिंड और ब्रह्मांड में संतुलन कायम करने वाले यज्ञ को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाएँ एवं प्रकृति मां के प्रति अपने ऋणों को अदा करें।
विश्व स्वास्थ्य का एक नारा, यज्ञ से होगा जग उजियारा।